नमस्कार, Newstrack के Y.FACTOR में आपका स्वागत है। मैं हूं योगेश मिश्रा। पाकिस्तान में भले ही यह कहा जाता हो कि वहाँ लोकतंत्र है, पर पाकिस्तान के बहाली के बाद से अब तक अगर देखा जाए तो पहली बार वहाँ लोकतंत्र दिख रहा है। और जो लोकतंत्र दिख रहा है वो वहाँ की सरकार चलाने वाली सेना, आईएसआई, मुल्लों और उन लोगों के खिलाफ सड़क पर उतर आया है जो लोकतंत्र के रास्ते में लंबे समय से रोड़ा बने हुए थे। लोकतंत्र के रास्ते में रोड़ा बन करके ही वहाँ की सेना ने, वहाँ के आईएसआई ने जब चाहा जिसे फांसी पर लटका दिया, जब चाहा उस देश के राष्ट्रपति प्रधानमंत्री को देश से बाहर रहने को मजबूर कर दिया, जब चाहा तब उसकी हत्या करा दी। लेकिन आज जब इमरान खान सत्ता से बाहर हैं और वो आंदोलन कर रहे हैं, उन्हें कुचलने की साजिश वही शक्तियां कर रही हैं जो पाकिस्तान में लोकतंत्र बहाली के रास्ते में बाधक थीं। उन शक्तियों के खिलाफ जनता सड़क पर है। पहली बार सेना के खिलाफ पाकिस्तान में लोग सड़क पर उतरे हैं और सेना मुख्यालय में घुस करके लोगों ने प्रदर्शन किया है। आखिर क्या वजह है कि इमरान खान की लोकप्रियता जनता में इतनी है? आखिर क्या वजह है कि सेना, आईएसआई और वहाँ की सत्ता में बैठी हुई पॉलिटिकल पार्टी और नेता इमरान खान को फंसाना चाहते हैं? पुलिस का कहना कि इमरान खान को al-qadir trust मामले में गिरफ्तार किया गया है। आरोप है कि पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ पार्टी पीटीआई की प्रमुख और उनकी पत्नी ने बतौर रिश्वत अरबों रुपए और सैकड़ों कनाल की जमीन हासिल की थी। यह रिश्वत इमरान खान की सरकार के दौरान 50 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के बदले में एक रियल एस्टेट फर्म ने दी थी। इस मामले की जड़ यूनाइटेड किंगडम यानी ब्रिटेन से जुड़ती है, जहां एक ऐसे शख्स का खाता फ्रीज किया गया जिस पर आरोप है कि उसने अपने खातों का उपयोग दूसरे देशों में पैसे भेजने के लिए किया। यही नहीं, उसके खाते में आई हुई रकम के बारे में भी यह कहा गया कि यह रकम किसी दूसरे देश में भ्रष्टाचार से कमाई हुई धनराशि है। मामले का चक्र पाँच साल पहले शुरू हुआ था, जब यूनाइटेड किंगडम की नेशनल क्राइम एजेंसी एनसीए Real estate tycoon Malik Riaz के परिवार के साथ 190 मिलियन पाउंड के समझौते पर सहमत हुई थी। एनसीए द्वारा जारी बयान के अनुसार इस सेटलमेंट में ब्रिटेन की एक संपत्ति, एक हाइड पार्क प्लेस लंदन शामिल थी, जिसका मूल्य लगभग 50 मिलियन पाउंड था और सभी धनराशि मलिक रियाज के फ्रीज हुए खातों में आ गई। यूके में रियाज की संपत्ति और संपत्ति की जांच के लिए एनसीए के कदम का पहला रिकॉर्ड दिसंबर 2018 में सामने आया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी पीटीआई पार्टी के सत्ता में आने के तुरंत बाद 14 अगस्त 2019 को जारी एक प्रेस विज्ञप्ति में एनसीए ने कहा, एनसीए के कुल 100 मिलियन पाउंड से अधिक की धनराशि वाले आठ खातों को फ्रीज करने के लिए कहा गया है, जो एक विदेशी राष्ट्र में रिश्वतखोरी और भ्रष्टाचार से पाने का संकेत देते हैं। दिसंबर 2018 में एक सुनवाई के बाद एक संबंधित व्यक्ति द्वारा रखे गए लगभग 50 मिलियन पाउंड को फ्रीज कर दिया गया। उस साल की शुरुआत में पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने रियाज की 460 अरब रुपए की पेशकश को उसके real estate firm Bahria Town Limited द्वारा सेटलमेंट बकाया के रूप में स्वीकार कर लिया गया था। यह पाया गया था कि बहरिया टाउन लिमिटेड ने कराची के बाहर बहुत ढेर सारी ज़मीन गलत तरीके से अधिग्रहित कर ली है, कब्जा कर ली है। इसके बाद यह हुआ कि यूनाइटेड किंगडम में एनसीए को रियाज के साथ सेटलमेंट में मिली रकम पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के हवाले कर दी गई। जब एनसीए ने 3 दिसंबर को अपने फैसले की घोषणा की थी, तब जवाबदेही पर प्रधानमंत्री के विशेष सलाहकार मिर्जा शहजाद अकबर ने दावा किया था कि वह रकम पैसा सीधे सरकार के खाते में आएगी। बाद में इस अस्पष्टता पर सवाल किए जाने पर एस ए पी एम अकबर ने जवाब दिया था, क्या सुप्रीम कोर्ट सरकार का हिस्सा नहीं है? इसीलिए अगर पैसा शीर्ष अदालत में जाता है तो इसका मतलब है कि पैसा राज्य के पास आता है। एस ए पी एम ने ब्रिटेन सहित मामलों में शामिल पक्षों के बीच गोपनीयता की शर्तों का हवाला देते हुए पैसे की उत्पत्ति, इसे विदेशों में कैसे छिपाया गया था, इन सारे प्रश्नों का जवाब देने से इनकार कर दिया था। जून 2022 में जब मलिक रियाज और उनकी बेटी के बीच हुई बातचीत का मामला वायरल हुआ और उसके बाद से यह प्रकरण और सुर्खियों में आ गया। उस ऑडियो में दोनों को इमरान खान की पत्नी बुशरा बीबी की दोस्त फराह खान उर्फ गोगी की कथित मांगों के बारे में बात करते हुए सुना जा सकता है। यह डिमांड इमरान खान की पिछली सरकार से मिले कुछ कथित एहसानों के बदले में थी।
महिला जिसे रियाज की बेटी माना जाता है, उसने अपने पिता को बताया कि फराह ने उसे बताया था कि इमरान की पत्नी ने उसे तीन कैरेट हीरे की अंगूठी स्वीकार नहीं करने के लिए कहा था। मामला जब पब्लिक के बीच आ गया तो रियाज ने किसी भी राजनीतिक मामले में अपनी भूमिका से इनकार किया और कहा कि यह ऑडियो मनगढ़ंत और फर्जी है। एक हफ्ते बाद 14 जून को आंतरिक मंत्री राणा सनाउल्लाह ने इमरान और उनकी पत्नी पर मनी लॉन्ड्रिंग मामले में रियल एस्टेट फर्म की रक्षा के लिए पाँच अरब रुपए और सैकड़ों कनाल जमीन लेने का आरोप लगाया। इस्लामाबाद में एक संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए सनाउल्लाह ने कहा कि बहरिया टाउन ने ब्रिटेन में एक पाकिस्तानी नागरिक को 50 अरब रुपए अवैध रूप से हस्तांतरित किए हैं। रकम के ट्रांसफर की पहचान ब्रिटेन की राष्ट्रीय अपराध एजेंसी द्वारा की गई थी, जिसने बाद में तत्कालीन पीटीआई सरकार को अपराध के बारे में सूचित किया था। सनाउल्लाह ने दावा किया कि उस समय प्रधानमंत्री इमरान ने मामले को हल करने के लिए जवाबदेही पर पीएम के सहयोगी शहजाद अकबर को काम सौंपा। अकबर ने पूरे मामले को सलटा दिया और 50 अरब रुपए की जो संपत्ति थी, जो पाकिस्तान के राष्ट्रीय खजाने में आनी थी, उसे बहरिया टाउनशिप के मामले में समायोजित कर दिया। संघीय कैबिनेट ने जांच के लिए एक समिति का गठन भी इसी के समानांतर किया। सनाउल्लाह के अनुसार बहरिया टाउन ने al qadir trust को सैकड़ों एकड़ जमीन दान की थी, जिसमें रियल एस्टेट डेवलपर के दानदाताओं और इमरान की पत्नी बुशरा खान के हस्ताक्षर थे। उन्होंने कहा कि गैर लाभकारी संगठन के केवल दो ही ट्रस्टी हैं, एक इमरान खान और दूसरा बुशरा बीबी। मंत्री ने कहा कि अन्य 240 कनाल जमीन शाहजादी फराह ने हस्तांतरित की है। रियल एस्टेट के कारोबारी मलिक रियाज और इमरान खान के करीबियों पर पाकिस्तान की जांच एजेंसियों का शिकंजा कसना इसी के साथ शुरू हो गया। राष्ट्रीय जवाबदेही ब्यूरो ने कहा है कि अधिकार के दुरुपयोग, वित्तीय लाभ और विश्वास के आपराधिक उल्लंघन के आरोपों की जांच से पता चला है कि अली रियाज मलिक और अन्य ने पाकिस्तान सरकार को धन के प्रत्यावर्तन के लिए ब्रिटेन की राष्ट्रीय अपराध एजेंसी के साथ एक आउट ऑफ कोर्ट समझौता किया। इसके अलावा मेसर्स बहरिया टाउन ने al qadir trust यूनिवर्सिटी के लिए भी जिला झेलम में स्थित चार सौ अट्ठावन एकड़ से ज़्यादा की भूमि दान की। एनबीए ने पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान के मंत्रिमंडल के 21 सदस्यों को नोटिस भेजा था। उसमें गुलाम सरवर खान थे, मुराद सईद थे, परवेज खटक थे, शफकत महमूद थे, शिरीन मजारी, अली हैदर जैदी थे, हम्माद अजहर और जुल्फ़ी बुखारी थे। 9 मई को जैसे ही इमरान कोर्ट में पेश हुए, उन्हें पाकिस्तानी रेंजर्स ने पकड़ लिया। पाकिस्तान की एनबीए एजेंसी आर्थिक आतंकवाद और वित्तीय अपराधों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए गठित की गई है। इसे 16 नवंबर 1999 को परवेज मुशर्रफ ने गठित किया था। इसके बाद इसके कार्यक्षेत्र का विस्तार किया गया। ब्यूरो को वित्तीय कुप्रबंधन, आर्थिक आतंकवाद, भ्रष्टाचार, निजी क्षेत्र, राज्य क्षेत्र, रक्षा क्षेत्र और कॉरपोरेट क्षेत्र के संदिग्ध व्यक्तियों के खिलाफ जांच शुरू करने, पूछताछ करने और गिरफ्तारी वारंट जारी करने की शक्ति दी। पाकिस्तान में इसके लिए अलग जवाबदेही अदालतें हैं। इमरान खान का यह पूरा का पूरा करप्शन कब साबित होगा ये तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन इतना ज़रूर है कि उनके इस भ्रष्टाचार के खिलाफ जब कार्रवाई पाकिस्तान में शुरू हुई है तब पाकिस्तानी आवाम सड़क पर है और वहाँ जो सेना का, आईएसआई का कब्जा था वो टूट रहा है। देखना है पाकिस्तान आज की जिस जर्जर आर्थिक अवस्था से गुजर रहा है, जिस तरह के राजनीतिक आंदोलन वहाँ तेज हो रहे हैं, उससे वह फिर एक बार सेना और आईएसआई के गिरफ्त में जाता है या लोकतंत्र की तरफ कदम बढ़ाता है। इस बार इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे किसी नए सवाल पर नए ढंग से बात करने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।